ममश्कार और आप देखें पलपल हारेना की मुख्यमंतरी मनोरलान ने रविबार को पंजाब की जलंदर में पंडुक दीन दयाल उपादया नगर में नागरिक्ता संसोदन कानून 2019 के समर्थन में जन जागन अभ्यान की सुर्वात की उन्होंने जलंदर के दीन दयाल उपादया नगर में बसे संसोदन की जलंदर के रेड़ पेटल में पाकिस्तान बंगलादेश और अफगानिस्तान से भारत में आकर बसे संसोदन की सरणार्थी दयाल लाल ने मोके मंत्री को बताया कि 1989 में भारत आया था और उन्होंने बताया कि पाकिस्तान में वहां पर अल्प संख्यों के साथ बहुत अध्याच्यार और तकलिप से हैंड करनी पड़ती थी इसी परकार लाल जहन ने बताया कि वहां पर हिंडू लड़क के आने से पड़ोसी देशों यानि पाकिस्तान बंगलादेश और अफगानिस्तान से प्रतारित लोगों को नागरिक्ता मिलने के रास्ते खुल गए हैं इसी अधिनियों के तहट हर्यान में पाकिस्तान और अफगानिस्तान से आय हुए लोगों को भारत की नागरिक्ता मि की नागरिक्ता देने का कानून है जिसके तहट पड़ोशी देशों पाकिस्तान बंग्लादेश और अप्रणिस्तान स्राइब हिंदु सिख जेन और बोध तथा इसायों को नागरिक्ता दी जाएगी उन्होंने कहा कि पिछले दिनों पाकिस्तान के सिख गुर्द्वारों प जाहिए आप लोगों के बीच में आया है कुछ यह ऐसे हैं जो आज से 50 साल पहले पंजाब में काम करने का मौका मिला तो उसमें बहुत लोगों से यहां परिचे रहता था मेरा सब विधानसवाओं के चुनाव के सब में भी हर एक विधानसवा क्षेत्र में रहां उसमें जाना हुआ था लेकर आज तो एक विश्य विशेश को लेकर के हाया हूं और वो विश्य यह है कि देश में जिस प्रकार का एक वातावन अक महौल बना है उस महौल में एक सरकार वैसी आई है जिनको जिनके उपर एक जिम्वरी चले गए है कि पिछले सतर साल से बहुत से अनसुल्ज है प्रशन है जिनकी लगाता रहा हम मांग करते रहे लेक्नों आज तक सुलज नहीं पाये थे उनको एक ये करके सुल्ज हाया जा रहा है चाहे उसमें कि 370 की बात हो 35 की बात हो राम जन्मुवी बात हो ट्रिपल तलाक की बात हो या फिर अभी जो लेटेस्ट वह हुआ है नागरिक्ता संशोधन अधिनियम सिटिजन्स अमेंडमेंट एक्ट ये दोजार अभी सत्रा दोजार उन्नीस में ये पारित किया गया है वैसे सीटिज विभाजन एक्ट जो है ये 1955 का है अपने तो 1955 के एक्ट में ये सारे प्रावधान बदल बदल के दो तीन अमेंडमेंट हुए हैं अपने को पता कि इस देश का विभाजन 1947 में हुआ था जब अपना देश अजाद हुआ था इस देश के उस समय तो दो देश बने थे बाद म इन सब देशों में भी जैसे यहां हमारे यहां माइनोर्टी का गुरूप रहता है वहां भी कुछ माइनोर्टी रहती है देश जब आजाद हुआ उस में एक समझोता हुआ था दिली समझोता नेरू ल्याकतली प्रेक्ट जो हुआ था उसमें ये बात कही गई थी कि अपन जैसे माइनोर्टी की होते हैं बलके माइनोर्टी की सुरक्षा करने के लिए और अत्रित अधिकार देने पड़ेंगे वो भी हम देंगे उनकी जो लोकल लेवल पर जो कुछ परमप्राएं हैं रिती रिवाज हैं संस्कृती है उसके अंदर भी छेड़ खानी नहीं की लेगा उनको पुरा मान सम्मान मिलेगा यह एक्ट था दिली समझोता जो लियाकत अली फैक्ट जो बना था उसके बाद हम देखते हैं कि उस समय से लेके आज तक भारत वर्ष में तो सभी माइनोर्टी को पूरे अधिकार मान सम्मान उसी प्रकार के उनकी सुरक्षा यह कमियां आज भी देखनों के मिली हैं कि उन्होंने अपने मैजोर्टी के दवाव में माइनोर्टी के खिलाफ खुब वो खिलवार करते हैं माइनोर्टी का मान सम्मान नहीं है माइनोर्टी को अपनी परंपराएं अपने रिती रिवाज अपने पुजा पतिती का तरीका पा थी को मिलती है कि तीन देशों के एलावा भी बहुत देशों के किसे और है वहाज needs बातनी करूंगा किया आज इसा समन्द तीन देशों के उस अबाद्री के साथ है जो वेहां से प्रेशान होकर के जो अब्मानेत कर के भी ज़लालत सेहन कर करके वहां तरह तक उनको जो पीड़ाएं पहुचाई जाती हैं उसके कालन से अपने आपको ऐसा है मैसूस करके और जिसको काना चाहिए सिर छुपाने के लिए इज़त बचाव करने के लिए वो लोग भारत वर्श की और देखते हैं भारत में आ जाते हैं तो जो यहां आते है और वह भारत में आपधर मुन्य नागरेटा यहां की लेना चाहते हैं दूसरे देश में जासे आया महां के लग आप छोड़ना चाहते हैं तो कुछ नीएब बनेते उसमें 11 साल के बाद अप्लैग लेश सकते उसमें बहुत से लोगों ने नागृता प्राई कियो ही है मिलती भी है बाकी सब धर्मों को मिलती है इवन मुस्लिम धम जिसके बारे में बात कहा जा रहा कि वहां का जो मजोर्टी है वो मुस्लिम समाज है मुस्लिम समाज को भी मिलती है ऐसा है कि नहीं मिलती है अगर मैं आक है उनको मिली है में मुस्लिम परिए को आवकल नहीं मिलती है उनको यह मिलती है अभी 12 साल के अंदर जिन अग्रिफता नहीं मिली है ऐसे परिवार आज means को बाघ करे शंख्या में कुछ प्रदेश कास करके ऐसे प्रदेशों में जो इधर तो पाकिस्तान और अफगानेसान के नजदीक हैं उसमें पंजाब भी है हरियना भी है जमू कश्मीर भी है दिल्ली है और कुछ प्रदेश जो बंगला देश के नजदीक हैं उसमें बंगाल है बिहार है उडिसा है असाम है ऐसे सब प्रदेशों मे वहां के लोग जाकर के रहते हैं इनको नागरिकता सुईधा जनक तरीके से मिले तुड़ा जल्दी मिले एक अमेंडमेंट सिर्फ इतना ही किया है वो जो गारा साल का टाइम बढ़ था उसकी बजाए अब उसको सिर्फ पांच साल कर दिया गया और पांच साल की भी एक डेड जिन, इसाई, पारसी ये लोग हैं जिनको इस जारे में लाया गया है और उनको जल्दी नागरिकता मिलेगी उनको जिने का पूरा सम्मान जिनक अधिकारिया मिलेगा ये एक प्रावधान किया है ये सारी घटमाएं उनको पुस्ट करती हैं जो बातें अभी हमारे चार बं पाला तुनको सहयन करनी पड़ी है यानि दासनस्कार वो अपनी मर्जी से नीजिकर सकते हमिशान गाट नहीं है वहां किवल कबरिस्तान हैं हम यहां छूट देते पूरी अ ना संस्कार करते हैं को उसको मानते हुए हिंदू समाज में कुछ अपने आप ही अपनी जोंगी वन्हांस के ऐग सवाइं है ओया पता नियाम में हर्याणा में वह दार नहीं करता नहीं करता हिंदू समाज वो दफनाता है बहुत पड़े एक नेता हमारे हर्याना के हुए हैं तो हमको छूट देते हैं उनको लेकिन किसी के उपर दबाव नहीं है कि आप किसको दासंकार करोगे किसको आप दफनाओगे मंदरी में आप कैसे पुजा पाट करोगे आपको किसी महले में से निकलना तो लाल कपड़ा आप सिर पर डाल के जो होगे कि अपनी पहचान करा होगे कि आप लगों के बीच में कुछरे ऐसे हैं जो आज से पाइसा साल पहले पंजाब में काम करने का मौका मिला तो उससमें बहुत लोगों से यहां परिचे रहता था मेरा सब विधानसवां के वातावनों को महौल बना हैं उस महौल में एक सरकार वैसी आई है जिनको जिनके पर एक जिवरी चले गए हैं कि पुछले सतर साल से बहुत से ऐसे अनसुल्ज है प्रशन हैं जिनकी लगाता रहा हम मांग करते रहे लेक्नों आज तक सुलज नहीं पाये थे उनको एक यह कर या फिर अभी जो लेटस्ट वो हुआ है नागरिक्ता संशोधन अधिनियम शिटिजन्स अमेंडमेंट एक्ट यह दोजार अभी सत्रा दोजार उननीस में यह परित किया गया है वैसे सीटिजन एक्ट जो है यह उननीसोपच्पन का है अपने तो उननीसोपच्पन के एक् इस देश के उस समय तो दो देश बने थे बाद में जो हमारा दूसरा देश जो टूट करके हमसे बना पाकिस्तान उसके दो इससे हो गए बंगला देश और पाकिस्तान अफगानिस्तान उससे पहले से है लेकिन इन सब देशों में भी जैसे यहां हमारे यहां माइनोर्टी रहती हैं देश जब आजाद हुआ उस्व में एक समझोता हुआ था दिली समझोता नहु ल्याकतली प्रेक्ट जो हुआ था उसमें ये बात कही गई थी कि अपने अपने देश में हम मजोरिटी के साथ साथ जो मानौरिटी है जो अल्प संकेक हैं उनको भी उसी प्रकार के अ प्रक्षा करने के लिए और अत्रित अधिकार देने पड़ेंगे वो भी हम देंगे उनकी जो लोकल लेवल पर जो कुछ परंप्राएं हैं रिती रिवाज हैं संस्कृती है उसके अंदर भी छेड़खानी नहीं की जाएगी उनमें हस्तक्षिप नहीं किया जाएगा उनको पुरा मान सम्मान मिलेगा ये एक्ट था दिली समझोता जो लियाकत अली पैक्ट जो बना था उसके बाद हम देखते हैं कि उस समय से लेके आज पर भारत वर्ष में तो सभी माइनॉरिटीज को पूरे अधिकार मान सम्मान उसी प्रकार के उनकी सुरक्षा ये सब की जाती खूब वो खिलवार करते हैं मान नहीं है मान प्रवार पूजा पतिति का तरीका पाठ घर परिवार के जो उनकी प्रवेट तोर पर जो भी कुछ रिवाज बने हुए हैं उनकी उपर भी उसको उनको सहन नहीं होता याई अगर देखा जा तो इन टॉलरेंस इन तीनों देखोने को मिलती है तीन देशों के इलावा भी बहुत देशों के किसे और है वो आज आज बात नहीं करूंगा क्योंकि आज यह जो सीए ए है इसका समंद तीन देशों के उस अबादी के साथ है जो वहां से प्रेशान हो करके जो अपमानित हो करके जलालत सहन करके वहां तरह तक उनको पीडाएं पहुचाई जाती हैं उसके कार्ण से अपने आपको ऐसा है मैसूस करके और जिसको काना चाहिए सिर छुपाने के लिए इजद बचाव करने के लिए वो लोग भारत वर्ष की और देखते हैं भारत में आ जाते हैं तो जो यहां आते हैं उनकी वर्ष के साथ अपना आप समंदों बनाना चाहते हैं नागरिक्ता यहां की लेना चाहते हैं दूसरे देश में जासे आया है वहां की नागरिक्ता छोड़ना चाहते हैं तो कुछ नियाब बने थे उसमें 11 साल के बाद वो अपलाई करके नागरिक्ता ले सकते हैं उसमें ब अगर मैं आकड़ा आपको बताओं तो पिछले 2014 से 2019 जो पहला हमारा NDA सरकार का टाइम पेड़ रहा है मोदी जी का उसमें भी साड़े 500 मुसलिम परिवारों को नागरिक्ता मिली है बाकियों को मिली है मैं मुसलिम परिवारों को खास बता रहा हूँ जाने कि मुसलिम परिवारों को नहीं मिलती है उनको भी मिलती है अभी 12 साल के अंदर जिनको भी नागरिक्ता नहीं मिली है ऐसे परिवार आज भी जम्हू कश्मिर भी है दिल्ली है और कुछ प्रदेश जो बंगला देश के नजदीक है उसमें बंगाल है बिहार है उडिसा है असाम है ऐसे सब प्रदेशों में वहां के लोग जाकर के रहते हैं इनको नागरिकता सुधाजनक तरीके से मिले तुड़ा जल्दी मिले एक अमे लगा दिये किस समय ते के पांच साल यह नहीं 31 दिसंबर 2014 इससे पहले जो लोग आए हैं उनको अब सुधाजनक तरीके से इंदू सिक्ख बॉद्ध जैन इसाई पार्सी यह लोग हैं जिनको इस दारे में लाया गया है उनको जल्दीना गिक्ता मिलेगी उनको जिने का पुस्ट करती हैं जो बातें अभी हमारे चार बंदों ने पांच बंदों ने बताई हैं आपके प्तिरिती की तौर पर बताई हैं कि पाकिस्तान में क्या क्या जलालत उनको सेहन करनी पड़ी है यानि दासंसकार वो अपनी मर्जी से नहीं कर सकते हैं वहां समशान गाट न संपराएं हैं वो भी कर देते हैं बहुत संथ नैसी तो बलके उसको अच्छा मानते हैं हिंदू समाज में कुछ अपने आप ही अपनी रिती रिवाज के कारण से या दफनाने का एक समाज है विश्णोई समाज या पता नहीं पंजाब में है के नहीं हर्याना में विश्ण को देते हैं उनको लेकिन किसी के अपर दबाव नहीं है कि आप किसको दासिंसकार करोगे किसको आप दफनाओगे मंदरी में आप कैसे पुजा पाट करोगे आपको किसी महले में से निकलना तो लाल कपड़ा आप सिर पर डालके जवाओगे कि अपनी पैचान कराओगे कि हिंदो हैं आपका सबका जलंदर में ही स्वागत करता हूं आप इस प्रेस कॉंफरेंस बात्चीत में शामिल हुए आज एक विशेश विशा को ले करके और पुरे देश में भारते जिंता पाइटी के जितने नेता हैं जितनी सरकारें हैं सरकार के मुख्या हैं उन सब की औ से एक अभ्यान शुरू किया जा रहा है और वो है जो सिटिजन अमेंडमेंट एक्ट नागरिक नागरिकता संशोधन अधिनियम जो परिवर्तन हुआ है उसके बारे में जो फेलाई गई भ्रहंतियां हैं उन भ्रहंतियों के बारे में थोड़ी चर्चा आप से करनी हैं जै नहीं निभाई बलके चीजों को जिसको कहना चीए अधूरी छोड़ी होई थी कोई भी समस्या आई तो पुट दा प्रॉब्लम अंडर दा कार्पेट इस प्रकार की नीतिके वो चलते रहे तो इस प्रकार से समस्याओं को कभी भी हम दूर नहीं कर सकते समस्याओं का हल खो संसद्वारा कर निया काम थे या इसमें कहीं कोट्स में भी कुछ विशय थे वो भी से योग कर रहे हैं तो कोड्स में भी विशय नयान ना एक्स तरी में जा रहे हैं उसमें फिर केवल संकेत की रूप में बता रहा हूंकि तीनसष्य सतर हो 35 वी हो राम जन भूमी हो सिटिजन बिल सिटिजन जो एक्ट है यह 1955 का है और जब देश आजाद हुआ उसके बाद यह एक्ट बनाया गया कि कौन को लोग इस देश के नागरिक होंगे और कौन को लोग नागरिकता के पात्रों और बन सकते हैं उसी में समय समय पर कई संशोधन हुए कुछ नए रूल् हैं उनको वो समान दिकार नहीं मिलते उनका मान समान नहीं होता बलके जो ऐसे लोग है जो अपने मानोरिटीज को भी जलील करते हैं उस जलालत को सहन करके अगर उन देशों से भारतवर्श में कुछ लोग आये हैं उनको नागरिकता जो पहले प्रावधांदा था के 11 साल क बाद नागरिकता उनको मिल सकती है उस समय को कम करके और पांच साल किया है पांच साल का भी एक डेट बाउंड प्रोग्राम जो है 31 दिसंबर 2014 से पहले जो लोग आये हैं उनको नागरिकता के लिए आवे दिन करने पर नागरिकता मिल जाएगी उसमें चाहे वो है उसमें हिंदू हैं सिक हैं जैन हैं बौत हैं इसएग पारसी हैं इन सब लोगों को सुझेता दी गई है इस बात को कुछ विपक्षी दलों ने और एक मुद्धा बनाकर लोगों को ब्रहमित किया, लोगों को शंकायय उनमें पैदा की और खास करके मुसल्मानों में शंकायय पैदा की, कि जैसे मुसल्मानों की नागरिक्ता को छीन लिया जाएगा, इस परकार का वरह फेलाया गया मैं इसमें एक दम स्वस्ट करना चाहता हूँ कि ये बिल ये जो संशोदिन किया गया है ये एक पर्टिकुलर क्लास को नागरिकता देने के लिए किया गया है किसी की नागरिकता चीनने के प्रावधान के बारे में कुछ नहीं है वो तो जो उरिजिनल जो हमारा एक्ट है सिटिजनिशिप एक्ट 1955 का जो प्रावधान उसमें हो वो सब वही हैं केवल इस वर्ग को के इन तीन देशों की माइनोरिटी को यदि वहां से जलील हो करके आना पड़ता है उनको वहां रितिरिवाज नहीं माने दिया जाते उनको रोजगार से बेदखल किया जाता है उनको हर प्रकार से उनके कामकाज में जो बादा डाली जाती है उनको प्रिशन किया जाता है कई लोगों को धर्म परिवर्तन के वले मजबूर किया जाता है तो इस नाते से उनको यहां आने पर नागरिकता की सुईदा मैंनी पाँच साल पहले वाले जुनागरिक हैं उनको सबको मिल लेगी ताजा उदार नगर में देना हो तो ऐसे सुधान जो पहले भी हुए हैं वो उनका प्रभाव जैसे भी नंकाना साथ के अंदर तीन दन पहले जो घटना हुई कि एक वहां के जो गरंथी हैं उनकी बेट और सौ के लगबग जो फैमिली जैसिकों की उस गुर्दवारे के अंदर अभी भी हैं और वहां एक विरोध चल रहा है और बलके यहां तक के दिया गया कि नंकाना साथ का नाम बदल करके शायद कुछ और नाम मुसलिम नाम उनने बताया कि वो नाम रख लिया जाए तो य इस प्रकार के कानूर बनाया जा रहे हैं जो इस देश के प्रती प्रती प्यार रखने वाले लोगों को स्वरक्षा देने में अगर वो कारगर हैं तो उसका सब को स्वागत करना चाहिए इसका विरोध किसी राजनेती की यानि मन्शा को लेकर के क्रिटिसम फॉर दख सेक क्रिटिसम यह नहीं करनी चाहिए ऐसा मेरा कहना है और अगर कहीं कोई आंदोलन खड़ा भी करना हो तो मैं कॉंगरेस समयत ऐसे सभी दलों को ऐसे ग्रूपों को जो इसका विरोध कर रहे हैं तो उनको कहूंगा कि विरोध भी करना है तो जो कारण है इस अमेंडमेंट का वो कारण है कि इन तीन देशों में उनकी माइनोरिटीज को अधिकार जो नहीं मिलते हैं वो अधिकार उनको मिलें तो पाकिस्तान, बंगलादेश, अफगरनेस्तान के ओपर दबाव डालने के लिए परदर्शन करने चाहिए कि वहां पर उनको और पूरे अधिकार, पुर लिए जा रहा है